आप सब परशहर से, परदिले से, देश के कोने कोने से यहाँ, इस मकसद से यहाँ आए हैं तो इसका मतलब क्या है? ये देश, ये हमारा देश क्या है? और हम किन टाकतों से, किन सक्तियों से इस देश को बचोना चाहते हैं? सवाल उचता है, हमारा ये देश है क्या? ये देश, एक अनोखे स्वतंतिता संद्राउं से उबरा, एक ऐसे अंदोलन से उबरा, जिसने हमिन्सा और प्रेव के जरीए, दुनिया के सबसे बड़े सामराजी को शिकस्त दिया. ये देश, प्रेम का देश है, अहिंसा का देश है, भाई चारे का देश है, एक दूसरे का हाथ ठांने की आदत है ये देश, एक लड़गी के दिल में सक्षम बनने की अकांशा है ये देश, एक नौजवान की आँखों में पल रहा मजबूत भविश्य का सपना है देश, एक किसांड के लब लहाते खेत है देश, ट्रैक्टरी में काम कर रहे मजबूर की कड़ मेहनत है देश, एक पौज़ी के दिल में मात्र भूमी के लिए जान देने की इच्छा है देश, अच्छाई, सच्चाई और विकास का सपना है देश, और उस सपने को देखने का हक, उसका अज़कार हर नागरिक को देने का देने वाला संविदान है देश, हर हिंदुस्टानी को समानता, स्वतंता और स्वाभिमान देने वाला लोग कंत्र, लोग कंत्र की शक्ती देने वाला है ये देश, हमें इस देश को बचाना है, क्योंकि आज इस भारत में एक ऐसी सरकार और विचाठधारा का साया चाया है, जिसके ज़रिये ना समानता का अधिकार बचा है, ना एक स्वतंत्र और स्वाभिमानी भुष्यका, कुछ सालों कहले, हमारे देश की अठ्व्यवस्ता ऐसी गती से बढ़ रही थी, कि दुनिया हमारे तरफ देखने लगी, ये कहा जाता था कि चीन की तरह हिंदुस्तान की अठ्व्यवस्ता भी इतनी तेजी गती से बढ़ रही है, कि भारत की अठ्व्यवस्ता भी विश्व की सबसे विक्सित अठ्व्यवस्ताओं की तरह मस्बूत बर रही थी, विदेश्री पूर्जी भारत में अने लगी हमारी अद्योग मस्बूत बने मन्री का जैसी ग्रामी योजनाव के जरीए रोजगार बने लेकिन आज भाइडपा के छेश सानों के राज के बाद स्थिदी ये बन गही है कि रोजगार बरने के बजाए घट रही है जीडीपी पातार बराकर आ गई है महिंगाई हद से ज्यादा बढ़ गई है फैक्टरियां बंद हो रही है कार, मोटरसाइकल, टीवी, फिर्ज, बिसकोट, कपड़े सब खार्थानों का काम खट रहा है छोटा व्यापारी असफ़ल जीएस्टी से जूज रहा है एक तरफ आपसे काम चीना जा रहा है और दूसरी तरफ महिंगाई बढ़ती चली जा रही है फिर भी हर बस्टॉप पे, हर अख़बार पे, हर टीवी के चैनल पे भाज़ अपा के इस्तिहार में आपको लिखा क्या लिखता है जोदी है तो मुम्किन है असियत ये है बेहनों और भाईयों की बाज़ अपा है तो सो रुपे की कीलो की प्यास मुम्किन है बाज़ अपा है तो पेतालिस साल में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी मुम्किन है बाज़ अपा है तो चार करोड नौपलिया नस्ट होना वाज अप्पा है तो 15,000 किसानों की आत्मात्या वाज अप्पा है तो हमारे नग्डतन कंपणियां की थिक्री वाज अप्पा है तो भातिय रेल वेर और रेल पोर्ट की थिक्री भाजब्पा है तो ऐसे कानून बन रहे हैं जो हमारे सम्विधान के खिलाफ है ऐसे कानून जिनकी विफाज़कारी नियत से देश का सम्विधान खत्रे में है मैं आज आप सबसे कहना चाहती हूँ जो यहां इस्राइली में उपस्तित हैं जो अपने घरों में बैठकर दीवी पर देख रहे हैं कश्मीर से लेकर अनाचल प्रदेश तक उत्तर प्रदेश से लेकर कमिलनाट तक जहां तक मेरी आवाज पहुँच सकती है देश के कोने कोने में बसे अपने देश के एक-एक नागरिक से मैं कहना चाहती हूँ अपनी आवाज उठाइए ये देश आपको प्यारा है तो आप सब देश की आवाज बनो आज अगर हम अपनी आवाज नहीं उठाएंगे अगर हम इन पर इस्थितियों को देखते हुए भी भाए और जूटे प्रचार के अंकार में दबे रहेंगे अगर हम चुप रहेंगे तो हमारे देखते देखते बाबा साहे बंबेक पर दवारा लिखा गया हमारा करान की कारी संविधान नश्च हो जाएगा हमारे देखते देखते इस देश का विभाजन शुरू हो जाएगा और हमें इस गुना के उतने ही दोशी होंगे जितने भाजपा और RSS के जूटे एहिंकारी और भर्ष्ट देता है कुछ दिनों कहले मैं अबद के एक किसान के घर गई शायद उनकी उम्र मेरे पिदा की उम्रे से थोड़ी ही कम की अपने जीवन काल में उन्होंने संघर्षी संघर्ष देखा किसानी के साथ साथ लुहार का कान करते थे नोट बंदी के बाद उनका एक काम बंद हो चुका उनकी पाँच बेटिया थी एक बेटा नोट बंदी के बाद बेटा मजबूर हुआ उसे उत्तर द्रदेश छोड़ना पड़ा दूसरे द्रदेश में नौकरी जुणने के लिए गया इनी परिस्तितियों में इस किसान ने अपनी तीन बेटियों का विवा कराया अब उसके घर में दो बेटियां और उसकी बहू दो पोतियां रहती थी तब ही उसकी एक बेटी का बलापकार हुआ अपराधी प्रदान का बेटा था पुलिस के रिपोर्ट दर्ज़ करने से मदा कर दिया ये लड़की हिम्मट कही हाली हर रोज बगएर अपने पिता के मदद लेते ट्रेन में बैच कर अगले जिला में अगले जिले में अपनी लड़ाई लड़ने के लिए कचहरी जाती है यहाँ पर उसके गाओं में पुरधान और उनके परिवाद के लोगों ने बेरहमी से उसके पिता को पीटा उसके खेट जला डाले उसकी नौ साल की भावी की बेटी को भैवकर तरे से भंकाया फिर भी वो हिम्मत नहीं हारी इंसाफ की आस में एक सुवे उचकर अपने घर से अदालत जा रही थी जब अपरादियों ने इसे पकड़ा और बीच सर्थ में इसे चड़ा डाले जलते हुए में स्टार्ची लड़की एक किलो मीटर भागी और अंत में हाथ कर दिल गए उनके घर में बैठे हुए मैं उस लड़की की भावी से ये दास्ता सुन रही थी जब उसके पिता ने अपने चेहरे को अपने खासों में छुपा कर उसके पिता रूने लगे मुझे उस पल में अपने पिता की याद आई उस पिता के अपनी बेटी के प्रेम को देखते हुए मुझे अपने पिता की याद आई जिनके छली शरीर को मैंने 19 साल की उमर में मैं घर लाई मेरे आखों में भी आखों आए मेरे पिता का खून इस धर्टी की मिट्टी में मिला हुआ है और उस किसांद की बेटी का खून भी इसी देश की धर्टी की को सीच रहा है इस देश में जो हद्याचार हो रहा है उसे रोकने का हम सब का कर्तव है यह देश हमारा है इसे विनाज से बचाना हमारा नेतिक कर्तव है